volcano and earthquake हमारे प्रित्वी के नीचे बहुत सारे plate है कुछ जमीन के नीचे हैं उसे हम continental plate काते हैं वहीं कुछ ocean के नीचे हैं उसे हम oceanic plate काते हैं ये plate जो हैं movement करते रहते हैं जब दो plate एक दूसरे से दूर जाते हैं मतलब diverge होते हैं तो बीच में gap हो जाता है और प्लेटों के डाइवर्जन के कारर वोलकैनों आता है वहीं जब दोनों प्लेट एक दूसरी के पास आते हैं मतलब कन्वर्ज होते हैं तकराने की स्थिती में अर्थक्वेक आता है आप अक्सर इसे निूज में सुनते होंगे कि नेपाल में अर्थक्वेक आया है क्योंकि प्लेट जो है वो मुवमेंट करता रहता है